हेलो दोस्तों, मैं हूं Akashdeep Verma, Hindi voice notes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम लोग ऋषभदेव का फैमिली परिचय। देखिए, इक्ष्वाकु वंश के शासक थे नाभिराज और इनकी पत्नी का नाम था महारानी मरुदेवी। इन दोनों से ऋषभदेव का जन्म हुआ था। ऋषभदेव ने अपने जीवन काल में दो विवाह किए थे, जिनमें से उनकी पहली पत्नी का नाम था नंदा और दूसरी पत्नी का नाम था सुनंदा या सुमंगला या यशस्वाती। ऋषभदेव के सौ पुत्र व दो पुत्री थी। सौ पुत्रों में से एक पुत्र का नाम था ऋषभदेव के सौ पुत्रों में से एक पुत्र का नाम था चक्रवर्ती भरत और इन्हीं के नाम पर ही देश को भारतवर्ष कहा गया। देखिए, जैन ग्रंथ के अनुसार जैन ग्रंथ के अनुसार ऋषभदेव ने एक हजार वर्ष तप करने के पश्चात उसको केवल या ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। जैन ग्रंथों के अनुसार एक हजार वर्ष तप करने के पश्चात ऋषभदेव को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। और वैदिक दर्शन, अथर्ववेद व पुराणों के कुछ ग्रंथों में ऋषभदेव का वर्णन मिलता है। वैदिक दर्शन जैसे कि अथर्ववेद और पुराणों के कुछ ग्रंथों में ऋषभदेव का वर्णन मिलता है। और भागवत में अहन राजा के रूप में ऋषभदेव का वर्णन है। भागवत में अहन राजा के रूप में ऋषभदेव का वर्णन है। तो यह हो गया ऋषभदेव के बारे में जो जानकारी हमें प्राप्त होता है, जैसे कि जैन ग्रंथ, वैदिक दर्शन और भागवत से। उसके बाद देखते हैं हम लोग ऋषभदेव का परिचय। देखिए देखिए ऋषभदेव का जन्म हुआ था चैत्र कृष्ण नवमी को और जन्म स्थान के बारे में हमें दो जानकारी मिलती है, पहला अयोध्या और दूसरा गुंजी। देखिए, आगम ग्रंथ के अनुसार ऋषभदेव का जन्म अयोध्या में हुआ था, जो कि यूपी में पड़ता है। आगम ग्रंथ के अनुसार ऋषभदेव का जन्म अयोध्या में हुआ था, जो कि यूपी में पड़ता है। और दूसरा देखिए, सातवाहन काल के शासक थे भवदत्त वर्मन, इनका प्राप्त हुआ है गुंजी शिलालेख। इसमें वर्णन है कि ऋषभदेव का जन्म और कर्म स्थल गुंजी है। तो जन्म स्थान के बारे में हमें दो जानकारी मिलती है, पहला कि उनका जन्म अयोध्या में हुआ था आगम ग्रंथ के अनुसार, और दूसरा गुंजी में, गुंजी शिलालेख से। सातवाहन काल के शासक भवदत्त वर्मन का शिलालेख प्राप्त हुआ है, जिन्हें कहा जाता है गुंजी शिलालेख, और इसमें वर्णन है कि ऋषभदेव का जन्म और कर्म स्थल गुंजी है। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। तीर्थंकर का अर्थ होता है जो तीर्थ की रचना करे, जन्म मरण चक्र तक का। ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह था सांड या बैल या ऋषभ। उनका प्रतीक वृक्ष था बरगद। उनका प्रतीक रंग था स्वर्ण। ऋषभदेव के और भी अन्य नाम थे, जैसे कि आदिनाथ, ऋषभनाथ, वृषभनाथ, धुलेख व ऋषभदेव। ऋषभदेव ने शिक्षा दिया था अहिंसा और अपरिग्रह का। ऋषभदेव को विष्णु के 24 अवतारों में से एक माना जाता है। ऋषभदेव को निर्वाण प्राप्त हुआ था, अर्थात मोक्ष प्राप्त हुआ था कैलाश पर्वत पर। देखिए, राजस्थान, राजस्थान के एक जिला है उदयपुर। उदयपुर के एक शहर का नाम ऋषभदेव जी या केसरी याजी जी। केसरी याजी जी नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि यहाँ पर केसर से पूजा होती है। तो इस पार्ट में हम लोगों ने ऋषभदेव जी के बारे में पढ़ा।